किसान भाइयों, हमने जो पाँच बीघे गन्ना बोया है, इसका बीज जो करवाया है, ये हमने एक धोरे से नहीं कटवाया। जैसे ये मेढे छिद्दे से दिखाई दे रहे हैं आपको, इनका मेढा खोलते रहे और जैसे अच्छा गन्ना है ये इतने ऊपर से दांती से कटवा लिया और जो कमज़ोर था, मूना था, वो छोड़ दिया गया। क्योंकि मान लिया पर्ची चार दिन में आवे तो वो बीज, एक तो दिक्कत ये पड़ती है, दोनों काम एकदम नहीं होते। तो ये ऊपर ऊपर से कटवा लिया गया और देख के कटवाया। कई बार जब हम छोलाओं पे बीज करवाते हैं ठेकेदार पे, तो वो सारा गन्ना एक धोरे से काट देते हैं। तो भाई एक धोरे से काटने में एक नुकसान है, छोलते वक्त आदमी भूल जाता है, कंफ्यूज हो जाए कई बार। तो जैसा ये <clears throat> कमज़ोर गन्ना है, ये है मूने टाइप, बरीक बरीक, इनको वो पूली में रख देते हैं बीज में। और जब बीज तैयार करते हैं तो बीज काटने वाला भूल से वो भी इसको काट दे, तो एक कमज़ोर आँख का गन्ना जो है हमारे बीज में आ जा। तो हमें तो ये फंडा अच्छा लगा, हम ऐसे ही करते हैं ज़्यादातर। ये देखिए, ये हमने कुछ मेढों में से बीज निकाल लिया और जैसे ही गेहूँ का ईख बोएंगे तो उसमें क्या करेंगे, अभी दस पंद्रह दिन में ही होली के आसपास मेढा खोल देंगे। जैसे ये मेढा है बिल्कुल साबुत है और हमें बीज रखना है, तो अंदाज़ा हम सोचते हैं भाई तीन मेढों में एक पूड़ी हो जाएगी। और मान लिया हमारा छः कुंटल लग रहा है बीघे में और बोना है दस बीघे, तो साठ कुंटल, तो साठ का मतलब है तीन सौ साठ मेढे अंदाज़ा, क्योंकि तीन मेढों में पचास किलो गन्ने के आसपास हो जा, तो तीन सौ साठ मेढे हम छोड़ दें अंदाज़ा, उसमें एक दो कम रह जा, किसी पड़ोसी ले ले, फालतू हो जा, किसी को दे दें। तो उसमें क्या करते हैं, इसको मेढे को खोल खोल के और एक का गन्ना छांटते हैं। जैसे ये कमज़ोर है, इसको दांती से काट के निकाल लिया। हर मेढे में से जो ज़रा कमज़ोर है इसको निकाल के फैक्ट्री पहुंचा देते हैं छटनी करके। और जो स्वस्थ गन्ना जिसकी मोटी डांडी है, हरी कंच है, बिल्कुल नीचे से ऊपर तक बिल्कुल स्वस्थ है, उस गन्ने को छोड़ देते हैं। फिर बाद में गोला जो होता है पत्ती का हरा, इससे हम उन मेढों को दोबारा एक एक बार बांध देते हैं ताकि वो अब मई तक ऐसे खड़ा रहे। क्योंकि अगर गन्ना गिर जाएगा तो उसे आ, क्या नाम जी, गिद्दड़ भी चूँक लेंगे, तो कई नुकसान होते हैं उसमें। दोबारा बांध देते हैं और फिर जब पानी देते हैं वो इतना सुंदर होता है, हरा कंच लंबा बढ़ता है, खूब छटनी हो जाए उसकी। तो भाइयों हम ऐसे बीज तैयार करते हैं। ये पाँच बीघे का बीज हमने ऐसे ही तैयार किया। कुछ दड़िया तो ये काट ली और कुछ इस साइड में ये रहा, ये देखिए इसका धोरे का खूड़ा बड़ा स्वस्थ है, तंदुरुस्त। ये पुनीत ने कटा। ये देखिए, ये खड़े हैं, पानी आ गया, ये हरे रहेंगे। जब इसमें छोल आएगी तब हम इसको फैक्ट्री पहुंचा देंगे, क्योंकि जिस खेत में हमारे फागण के में छोल लग रही थी उसमें गन्ना ज़्यादा मोटा था और गेहूँ वाला बीज सबसे बढ़िया होता है। तो ये हमने किया। ये क्योंकि पहली बार हमने यो काट का बोया है ऊपर ऊपर का। जब सारा एक दौर से करते हैं तब तो वैसे ही कर लेते थे, लेकिन देखते हैं क्या रिजल्ट निकलेगा। पिछली बार दस बारह खूड़ बो दिए थे हमने ऐसे ही पुनीत बबलू ने ऊपर ऊपर के, तो उसमें बहुत ज़्यादा ब्यांत हुआ, वो अच्छा खड़ा है। ये देखिए सामने जो फंटी चमक रही है आपको, ये ये दस बारह खूड़ हैं। ये हमने पिछले साल गोंड गोंड का बोया था ऊपर का। ये लगा लीजिए ऊपर का दो दो ढाई ढाई फुट का बस। ये बहुत बढ़िया खड़ा है गेहूँ के लिए। अब इसी को छोड़ देंगे, इसके मेढे खोल के इनकी छटनी करेंगे तो ये बहुत अच्छा बीज बन जाएगा। तो दोस्तों आप भी इस तरह बीज बना सकते हैं, कोई मुश्किल काम नहीं है। और यही कारण है हमारे इसमें पोगा बोइंग और ये टोप बोरर नहीं आ रहा। इसका एक नवीनीकरण हो जा हर साल। तो थोड़ा थोड़ा ऐसे करिए, ऊपर का हिस्सा बोइए और उसे फिर अगले साल फैला लीजिए। एक और फ़र्क पड़ता है, मान लिया हमारी ज़मीन ये कैडी है, मतलब चिकनी, इसका बीज काट कर हम रेतली में बो दें दूसरे खेत में दूर, तो उससे फ़र्क पड़ता है। इसी का बीज काट के इसमें बोएंगे, इसके निकट तो पैदावार घटती है। जैसे आलू का बीज है, ज़मीन बदलिए तो बदलाव आने से ही बहुत फ़र्क पड़ता है। देखिए ये हमारे गेहूँ का है, पिछले साल मई में बोया था, पहली या दूसरी मई को, ठीक खड़ा है। अब पानी जो आया, अब इसकी बढ़वार शुरू हो गई है। ये देखिए अच्छा बढ़ रहा है। पर अब का हमने जो ट्रंच विधि इसलिए अपनाई है क्योंकि बंधाई में एक तो बंधाई का खर्चा, चलो खर्चा भी देखा जा कोई बात नहीं। ये देखो ये ना बारीक जो गन्ना रह गया ये बीच में, गन्ने की मोटाई नहीं बढ़ पाई इतनी बढ़िया मज़ेदार, और ट्रंच विधि का ज़्यादा बढ़ता है। अब देखो शुरू में ही इसका सिर बंध गया, ठेकेदार ने सर बांध दिया तो ये ख़त्म हो गया गन्ना। ऐसे कितने गन्ने हैं जो छोटे रहते हैं वे उनके सर बन जाते हैं। अगर ये ट्रंच विधि का होता बिना बंधा तो ये अब लो कम से छः सात फुट हो जाता और हरा रहता। भले ही ये अस्वस्थ चल रहा है शुरू से ही, लेकिन ये ज़िंदा रहता, सूखता नहीं बिल्कुल भी। अब देखिए इस मेढे में कम से कम दस गन्ने आपको ऐसे मिल जाएंगे जिनके सिर बंधे हुए हैं और वो सूख चुके हैं।
तो ये सबसे बड़ा नुकसान है, क्योंकि कोई भी गन्ना बांधने वाला मोने को बाहर नहीं निकालता, इसी के साथ बाँध देता है, क्योंकि उनका तो ठेका है बांधने वाले का, वो तो बहुत झेड़ पैड बांधता है। कह देता है उनको, नहीं जी, मैंने तो जो वैसा था गन्ना मैंने बाहर निकाल दिया, लेकिन आप खुद भी बांधोगे तो मतलब निकाल दोगे, लेकिन हर आदमी नहीं निकाल पाता। उसे अपना एक बीघा बांधना है एक दिन में तो वो क्यों आपके छोटे पेड़ बाहर निकाल लेगा? तो भाइयों ये था। <clears throat> अच्छा ये हमने तिबरसी पेडी छोड़ दी अब के, क्योंकि इसका एवरेज अगर दुबरसी पेडी है, दस कुंटल भी घट गया तो हमारी जो है पौधे में बहुत लागत आती है। इतनी लागत आ जा भाइयों, उसकी पहले तो तैयारी बहुत है जुताई की। अब देखिए कितने स्वस्थ चमक रहे पेड़, हरी कंच खड़ी है, अब इसमें डोज लगाएँगे। इसमें हमने एक कट्टा रामबाण बखेर दिया था और फिर पानी दे दिया। वो मिल की तरफ़ से मिलता है, सवा चार सौ के आसपास कट्टा है। देखो जी, रही बात यो, खाद की <clears throat> कैसा ही घेर लो, कुछ ना कुछ असर दिखावा है। पिछले बार हमारे एक मित्र ने कहा कि हमारे यहाँ हापुड़ क्षेत्र में कैल्शियम बहुत इस्तेमाल हो रहा है। पाँच सौ रुपये का कट्टा आप मेरे कैसे दो कट्टे ले जाओ। हम उन भाई के कहने से दो कट्टे ले आए और हमने दो कट्टे हुए इसमें और इसमें डाल दिए दोनों खेतों में। फ़र्क है गन्ने का, जो हमारे सामने गन्ना खड़ा है, ये देखिए, उसमें वो मज़ा नहीं आ रहा जो इनमें आया। मैं इसकी बढ़वार दिखाता हूँ आपको। ये देखिए आप, हरा रंग है इसका, ये भी हरा खड़ा है, लंबाई भी ठीक चल रही है। अभी ये दस महीने का हुआ है। ये हमारे चाचा का लड़के का है, इसमें वो कैल्शियम नहीं पड़ा। अब देखिए दोनों एक दिन के बोए हुए हैं। आप इसकी लंबाई देख लो और भाइयों इसकी हमारे की देख लो। लास्ट का जो कैल्शियम था उसने फ़र्क दिखाया अपना। एक हमारे मित्र हैं सूदना के हरेंद्र चौधरी, उन्होंने दी थी सलाह, उनसे हम दो कट्टे लेकर आए थे। हापुड़ में ही मिलता है, हापुड़ की तरफ हमारे इधर नहीं मिलता। मात्र एक हज़ार रुपये का हमने ये एक एकड़ में डाल दिया था, एक से ज़्यादा है। तो ये रिज़ल्ट है भाइयों, रिज़ल्ट आपके सामने है।
इसकी लंबाई भी कम है, जबकि डोज इन्होंने बहुत लगाई। एक फ़र्क और है, देखो इन भाइयों ने इसमें स्प्रे नहीं किया। ये कितना खरपतवार खड़ा, ये बहुत ज़रूरी है फूंकना। हम छोल छूलने से पहले एक स्प्रे करते हैं। ये देखो खरपतवार सब भस्म हो गया, क्योंकि जो गन्ने छोलेगा हमारा ठेकेदार एक एक पोगा छोड़ देगा, चमक जाता है उसमें। और ये जो खरपतवार नाशक हम दवाई स्प्रे करते हैं, इसका एक फ़ायदा होता है, पोगे अच्छे फूटते हैं, कुछ लाभ करता है। अब देखिए भाई, उस गन्ने की लंबाई देख लो आप। ये गेहूँ का है, अभी मात्र दस महीने हुए हैं इसकी। ये उम्र जो है मई में जाकर एक साल का होगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। नमस्कार।